Law of Thoughts के इस लेक्चर सिरीज में आज हम डैमनम, साइन, इंजूरिया इस पर्टिकुलर टॉपिक से डील करेंगे अपने अब तक के वीडियोज में हमने Law of Thoughts के बेसिक मीनिंग को समझा हमने Essential Features देखा हमने Thought के Definition को भी देखा in the words of Salmond, Winfield, Blackstone This is third class on Law of Thoughts अपने previous वीडियो लेक्चर में हमने इंजूरिया, साइन, डैमनम इस पर्टिकुलर मैगजिम के complete concept को डिसकस किया हमने दो केसिस भी देखे एस भी वर्सिस वॉइट एंड भीम सिंग अमले वाला केस हम जानते हैं कि देर आर थ्री मैगजिम्स जो की foundational basis की तरह हैं जिनके वजह से Law of Thoughts इमर्जेंस में आया है Law of Thoughts इवॉल्व हुआ है पहला है इंजूरिया साइन दामनम यानि देर इस लीगल इंजरी विदाउट एक्च्वल डामेज और एक्च्वल लॉस दूसरा है डामनम साइन इंजूरिया जिसे आज की इस लेक्च्वर में हम कवर करेंगे और तीसरा है ओबे जुस इबी रमेडियम वेर देर इस राइट देर इस रमेडिया चलिये वीडियो शुरू करते है लग ड्मिलमाना मॉण ठाइड देर लॉस पूलाइड आप मुझ यविव गूलड daar लॉस तिव शुडरूरども बाक्च्वरू इंजूरिया त देर लीड Paulाईड देर उस ट रेर लॉससन, O देर लाईड़ूद देर 3ह क अल व्रूस देर देरा कित्सक्वर्ण देर ses या लॉस्स और यह जो डामेज होगा इत में भी इन फीजिकल फॉर्म और फाइनांशियल फॉर्म तर दियर में भी विजिकल लॉस्टॉॉ और टॉलिए लॉस्सव själपॉ देरी जपाल्ष सभांडर में क्या अजए बॉस्टॉ युझीकल लॉस्टॉ यूस्टॉ य। पिंदेट ट्रैवनिथ बोगे। य॥र्म थॉवयर्म य॥र्म गत्यॉ तो इंजूरिया साइन डामनम के जस्ट ओपोजिट है डामनम साइन इंजूरिया और इस मैगजिम के बेसिस पर हम यह कह सकते हैं कि law केवल उन्हीं thoughts को recognize करता है जिसके वज़ा से दूसरे परशन के private legal rights का violation हुआ हूँ अगर किसी एक परशन के किसी act या किसी omission के वज़ा से दूसरे परशन का private legal rights का violation नहीं हुआ है लेकिन फिर भी अगर उसे actual damage हुआ है और इस damage may be either in physical form और it may be in pectonary form तो क्योंकि उसके legal rights का violation नहीं हुआ है तो इस maximum के तहत जो defendant है he is not liable to pay compensation to the plaintiff the concept of damnum sign injuria is essential in preventing baseless claims ensuring that legal actions are founded on genuine violation of legal rights तो basically, जो base-less claims होते हैं, उन्हें इस maxim के तहट recognize किया जाता है, और law कहता है, हम केवल उन्हीं claims को entertain करेंगे, उन्हें actions के against compensation दिया जाएगा, उन्हें actions को recognize किया जाएगा, जिसके वजह से दूसरे परिशन का private legal rights का violation हुआ है, जितने भी social wrongs होते हैं, जितने भी moral wrongs होते हैं, जरूरी नहीं कि वो civil wrong हो, thought is what, thought is a civil wrong, thought क्या है, it is a civil wrong, but it will not cover, ये cover नहीं करता है, social wrongs को और moral wrongs को, और ये भी ज़रूरी नहीं है, कि जितने भी legal wrongs हैं, वो social wrongs, या moral wrongs को सबर करें, तो यानि हम ये कह सकते हैं, कि social wrongs, या moral wrongs, wrongs तो हैं, लेकिन ये legal wrongs नहीं है, इसलिए इन दो wrongs के basis पर आप action नहीं ले सकते हो, defendant के against में, आगे चलके, अभी हम Gloucester grammar school और, और, Mayor and Company of Bradford versus Pickles, इन दो cases को जब समझेंगे, तो ये जो दो wrongs है, social wrongs and moral wrongs, क्यों ये दोनो wrongs, legal wrongs में cover नहीं होंगे, ये आपको समझ में आ जाएगा, तो ये जो damn num shine injuria maxim है, इस maxim के तहत, इस maxim के basis पर, जितने भी false allegations होते हैं, उन्हें prevent किया जाता है, और ये देखा जाता है, कि जो defendant है, उसका act क्या law of thoughts में cover हो रहा है, या नहीं हो रहा है, जामनम, sign injuria, in thought, plays a fundamental role in maintaining the integrity and fairness of legal system, by distinguishing between actual legal wrongs and mere co-lateral damages, तो basically actual legal wrongs को recognize किया जाता है, इस maxim के basis पर, जाता है, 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 or that institution is not able to claim compensation from the court because court on this particular maxim recognizes only those claims which falls under legal claims which falls under law of talk तो क्या हम यह कह सकते हैं कि किसी moral wrongs के लिए कोई remedy available है नो किसी social wrongs के लिए remedy available है नो जैसे हमने एक example देखा था कि Mr. Wax जो की एक shop फीपर थे इनके बगल में Mr. Boy ने एक similar shop को open कर लिया था तो इन्होंने morally wrong तो किया था लेकिल इस wrong को फोट recognize नहीं करता है राइट चलिए Mayor and Company of Bradford versus Pickles इस case को हम समझते हैं और हमारा concept जो है और clear हो जाएगा Mayor and Company of Bradford versus Pickles जो notes है वो आपको मेरे telegram channel पर मिल जाएगे तो आप मेरे telegram channel को join कर सकते हों अच्छा इस पर्टिकुलर केस में क्या था The Bradford Corporation suit the defendant Claiming that digging a well on defendant's land Had reduced the water supply to corporation's will Causing them financial losses due to insufficient water for people within their jurisdiction तो Mayor and Company ने Suit file किया इस के अगेंस में इस के अगेंस में यह कहते हुए कि Defendant ने अपने लैंड पर एक कुवांख होदा है जिसके वज़र से जो underground water supply है वो reduced हो गई है और मेरे प्रिमाइस का जो water supply है वो रुप गया है जिसके वज़र से मुझे financial loss हो रहा है However, the court found that defendant is not liable because they had not violated they had not violated any legal rights of plaintiff and concept of damnum sign injuria applied तो court ने यह कहा कि defendant ने अपने प्रिमाइस पर अपने लैंड पर विल बनाया है तो इसने कोई wrong नहीं किया है और इसका जो act है वो actionable नहीं है क्योंकि वो अपने प्रिमाइस पर वो अपने लैंड पर कुछ भी कर सकता है अल्दो डिपेंडेंड ने moral wrong किया है हो सकता है कि उसका intention malicious हो लेकिन फिर भी इस wrong को justify नहीं किया जा सकता है और इसके against में action नहीं लिया जा सकता है तो moral wrongs does not fall under the category of legal wrongs and thus are not actionable in law of thoughts राइट वाई होग यह जो case है Mayor and Company of Bradford vs. Sickles आपको समझ में आ गया होगा चलिए एक और case देखते हैं which is a leading case Gloucester grammar school case इस case में क्या था एक teacher जो पहले Gloucester grammar school में ही पढ़ाते थे जो कि English के teacher थे बच्चों में बहुत famous थे इन्होंने अपना एक अलग school खोला एक अलग school खोला इसी school के just bubble में जिसके वज़े से क्या हुआ कि इनके जो students थे वो इनके school को join कर लेते हैं इन्होंने fees भी reduce कर दिया तो इस ग्लासेस्टर grammar school को लॉसस होने लगा financial losses होने लगा तो ग्लासेस्टर grammar school ने एक suit file कर दिया कूर्ट ने कहा कि no action can be taken against the defendant because defendant had not done any wrong और ये बच्चों के ऊपर है कि वो किससे पढ़ते हैं they are free right तो in conclusion हम ये कह सकते हैं कि law of thoughts में केवल उन्ही injury को recognize किया जाता है जो legal injury होते हैं केवल उन्ही actions को entertain किया जाता है जिसके वजह से दूसरे परिशन के private legal rights का violation होता है law recognizes only legal wrongs and not moral or social wrongs तो ये था damnum sign injury का concept जिसे हमने आज के इस lecture में cover किया अब अपने next video में हम obejus EV remedium के complete concept को discuss करेंगे अगर ये efforts आपको अच्छा लगा है मेरे videos किसी manner में आपको help करते हैं तो please channel subscribe करिए videos को like करिए और अपना support जरूर देखे thank you have a nice day